हेलो एवरिवन स्वागत करता हूँ आज की इस एक नई वीडियो में आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि वी एन एप से हम किसी भी आर्टिकल के जो टेक्सेज हैं उसको कैसे हाइलाइट किया जाता है तो सबसे पहले हमें क्या करना है अपने फोन में वी एन एप को प्रजिक्ट उसके बाद फोटो पे फोटो पे जाकर जो आटिकल यह उससे सेलेक्ट करना है उसके बाद हमें स्टिकर पे क्लिक करना है स्टिकर पे क्लिक करके गीपी पे और गीपी पे जाके हमें जो लाइन चाहिए वो लाइन को हमें लिखना है वहाँ पे जिसे हमें ब् और नीचे जाएंगे हमें ये भी नहीं चाहिए हमें दूसरा वाला चाहिए हाँ ये वाला हम सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद हम इसको थोड़ा सा बड़ा करेंगे और जिस भी लाइन पर हमें हाइलाइट करना है उस लाइन पर ले जाके इसे सेट कर देना है और सेट करने के बाद हम जाएंगे ओपेसीटी पर और ओपेसीटी पर हमें इसकी रखनी है ट्रांसपरेंसी 50 पे और 50 पे करने के बाद इसे छोड़ देना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि किस तरीके से यह highlight होके दिख रहा है फिर हम इसको set करेंगे अच्छे से यह अपने हिसाब से आप इसको adjust कर सकते हैं तो इस तरीके से हम कुछ ऐसे कर सकते हैं और अगर यह यह आप पर इसको आने के बाद फिर इसको थोड़ा सा बारा करेंगे फिर जिस लाइन पर हमें highlight करना है उस लाइन पर हमें ले जाना है easily और वहाँ पर जाकर फिर हमको opacity पर जाके इसको 50 कर देंगे तो इस तरीके से यह दिखने लगता है और अभी इसके बार हम इसको चला कर देखते हैं कि किस तरीके से यह दिख रहा है तो इस तरीके से इसकी और हमें यह BN का लोगों नहीं चाहिए देख से डिलीट किया और इसके बाद यह हो जाने के बाद हम अपने projects को export कर लेंगे यह export हो रहा है 100% हो गया और यहां पर फिर से आपको एक बार चला कर दिखा देता हूं तो आप से आपको इस तरीके से idea लग गया होगा कि आप इ होते हैं तो दोस्तों अमीद करता हूं कि आपको इस वीडियो के थुरूर में वी एन एप से टेकसेस पर हाइलाइट करने का इडिटिंग समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक करें और आपने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं के तो प्लिस सस्क्राइब करें का प्यार और सपुर्टी बोट बोटने वाइब